नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे भारतीय रोजगार चैनल में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं वैकेंसी डिटेल्स। तो इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड और जो भी टेक्निकल से रिलेटेड हैं उनसे यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है MPMRCL। आप देख सकते हो यहाँ पे vacancy supervisor, maintainer and other recruitment 2023, total 88 post है दोस्तों। तो फुल डिटेल मैं आज शेयर करूंगा। तो जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे इस चैनल में हम प्राइवेट एंड गवर्नमेंट दोनों वैकेंसी डिटेल यहाँ पे शेयर करते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे व्हाट्सएप ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप है, उस पर आप ज्वाइन कर सकते हो। कुछ लोकल वैकेंसीज आते हैं जो हम वहाँ पे शेयर करते हैं, तो वो देखने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों। और इसके बाद हम यहाँ पे आते हैं, आप देख सकते हो Madhya Pradesh metro rail corporation limited में निकला हुआ है 88 पोस्ट। टोटल जो फीस है जनरल ओबीसी वालों का पता ही है 500 से ऊपर ही रहता है, तो 590 यहाँ पे इंक्लूडिंग जीएसटी के साथ फीस रखी गई है। फिर SC ST EWS के लिए यहाँ पे 295 फीस रखी गई है for only MP domicile only. Okay, फिर पेमेंट रहेगा ऑनलाइन मोड पे पेमेंट रहेगा। फिर स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट दिया हुआ है। स्टार्टिंग डेट फॉर्म फिलिंग का वो 31/7 से शुरू होगा और जो एक महीने तक चलेगा 31/8 तक। फिर उसके बाद आप नीचे आते हो तो यहाँ पे आपको एज लिमिट देखने को मिल जाएगा। 18 से लेके 28 साल के उम्र के जितने भी कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एज रिलैक्सेशन ले सकते हैं अगर वो MP से हैं और कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह हैं उनसे तो। इसके बाद देखिए पोस्ट वाइज इन्होंने वैकेंसी डिटेल शेयर किया हुआ है। जैसे सुपरवाइज़र ऑपरेशन के लिए 26 post, supervisor signalling telecom rolling stock के लिए यहाँ पे 7 post, maintainer signalling and telecom rolling stock के लिए 10, सुपरवाइज़र ट्रैक्शन A&M के लिए 8 पोस्ट। यहीं पे आप नीचे आते हो maintainer traction and E&M 09 post. यहाँ पे आप उनके क्वालिफिकेशन भी देखते चलिएगा। यहाँ पे मिनिमम यहाँ पे आप देख सकते हो डिप्लोमा रिक्वायरमेंट है हर जगह पे, डिप्लोमा डिग्री। यहाँ पे सुपरवाइज़र के लिए डिग्री भी रिक्वायरमेंट है, ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। फिर सुपरवाइज़र के लिए डिप्लोमा इंजीनियरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। मेंटेनर के लिए डिप्लोमा मैट्रिकुलेशन मतलब 10वीं ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं। सुपरवाइज़र के लिए डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। मेंटेनर के लिए 10वीं और ITI, supervisor के लिए डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग, मेंटेनर के लिए track maintainer, okay, matriculation ITI relevant trade. Total 15 post है।
तो ऐसे दोस्तों पूरा यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स दिया हुआ है, आपको कुछ नहीं करना है। अगर फुल डिटेल जानना है तो नोटिफिकेशन को क्लिक करना है, तो ये एक PDF open हो जाएगा जहाँ पे आपको देख लेने हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट से डिप्लोमा वाले कौन से एरिया पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हो। सुपरवाइज़र ऑपरेशन यहाँ पे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ कंपलसरी है, तो वो आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद उनकी जो पे स्केल होगी वो 33,000 से लेकर 1 लाख तक की होगी A1 medical category पे। फिर उसके बाद 07 पोस्ट है सुपरवाइज़र सिग्नलिंग के लिए, इसकी भी पे स्केल होगी 33,000 से लेकर 1 लाख तक की। और 3 year diploma in electrical electronics engineering वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। Maintainer signalling and telecom rolling stock यहाँ पे 20,000 से लेके 60,000 इनकी सैलरी है और ITI diploma वाले अप्लाई कर सकते हैं, मैट्रिकुलेशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें electrician, electronic mechanic, filter mechanic from government recognise institute से ये लोग अप्लाई कर सकते हैं। Supervisor telecom traction and E&M electrical mechanical electronics वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले, ठीक है। और उसके बाद Maintainer ट्रैक्शन, इसमें 10वीं और ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं। फॉर इलेक्ट्रिशियन ट्रेड वाले, इलेक्ट्रॉनिक ट्रेड वाले, मैकेनिक वाले, फिल्टर वाले, ये फिटर वाले। टोटल इसमें जो सैलरी है 20,000 से स्टार्ट होगी, 60,000 पर एंडिंग हो जाएगी दोस्तों। तो ऐसे बहुत सारे वैकेंसीज डिटेल आप देख सकते हो यहाँ पे। यहाँ पे ज़्यादातर diploma electrical mechanical, ITI electrical electronics fitter वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो बिल्कुल उसको ध्यान रख के फिलअप करिएगा। इसके बाद जो ग्रेजुएट हैं, जो मतलब किसी भी सब्जेक्ट में ग्रेजुएट हैं, वो HR के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। HR में assistant human research assistant post के लिए, जिसमें 25,000 से लेकर 80,000 तक की उनकी सैलरी पैकेज होगी। 02 वैकेंसी है, जिसमें OBC में एक है, जनरल में एक है। इसके बाद अकाउंट असिस्टेंट फाइनेंस, इसमें BCom MCom मंगा हुआ है, बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। और इसमें अब सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको स्क्रॉल करना है, देखिए एज लिमिट भी दिया हुआ है, एज लिमिट आप यूज़ कर सकते हो, एज क्राइटेरिया और एज रिलैक्सेशन के हिसाब से, ठीक है। फिर उसके बाद आप नीचे आते हो, देखिए अगर कहीं जॉब कर रहे हो तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होनी चाहिए। फिर selection process for various post, supervisor operation के लिए CBT होगा, CBAT होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर मेडिकल टेस्ट होगा। Supervisor signalling telecom rolling stock के लिए कंप्यूटर बेस्ड CBT होना ही है, CBAT नहीं होगा, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होना है, मेडिकल टेस्ट होगा। तो यहाँ पे सबका वही है कि पहला CBT होगा, फिर CBAT होगा, फिर उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर मेडिकल टेस्ट होगा। तो सिर्फ Supervisor operation के लिए सीबैट है, बाकी लोगों के लिए सीबैट की कोई ऑप्शन नहीं है, मतलब 3 स्टेप में होने हैं ज़्यादातर एग्ज़ाम। सिलेक्शन प्रोसेस 3 स्टेप में होंगे। फिर एग्ज़ाम सिटी जो है आप देख सकते हो भोपाल में दिया जाएगा, भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, उज्जैन, ठीक है। और डिपेंड करता है कि कौन सी सिटी से कितना ज़्यादा रिस्पॉन्स आया हुआ है। एक कैंडिडेट को 3 सिटीज़ प्रीफर किया जाएगा जिसमें आपको सेलेक्ट करना है। फीस तो जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया था वही है। और बाकी दोस्तों रेलवे की जॉब है, बिल्कुल अप्लाई करिए अगर आप एलिजिबल हो। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना, thank you.